चौबीस घंटा हमने प्लेटफॉर्म को अवेलेबल रखा है। कंटेक्ट ये नंबर से बाई फोनिक सिस्टम बोलिए, व्हाट्सएप से बोलिए। और बच्चों को मैं बोलता था कि कहीं भी आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम हो, कहीं से भी कोई क्वेश्चन आए, आप हंड्रेड टेन परसेंट पूछ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप जितना देर चाहे, जब भी चाहे आप मुझसे पूछ सकते हैं। जी, एक अप्रैल से सर मेरा बैच तैयार हो रहा है, जिसमें टाइमिंग है नाइन्थ टेंथ का भी मैं पढ़ाता हूँ। टेंथ का टाइमिंग है आठ बजे से दस बजे तक, ट्वेल्थ का टाइमिंग है दस से बारह बजे तक। तो इसमें आर्ट्स के भी बच्चे हैं। और दूसरा सर यहाँ बेनिफिट क्या है, जो गरीब बच्चे होंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा मिलती है। हमेशा हर बार मेरे इंस्टीट्यूट से मुझे लगता है दस बच्चे बारह बच्चे ऐसे होंगे जिनके माता पिता नहीं है, या होंगे तो वो पढ़ाना ही नहीं चाहते होंगे, या बहुत गरीब होंगे। तो उन सारी बच्चों को मतलब यहाँ इंस्टीट्यूट के द्वारा सभी मटेरियल्स और जितने भी शिक्षा की व्यवस्था है टोटल चीज़ उन्हें प्रोवाइड की जाती है। तो यहाँ इंग्लिश का भी व्यवस्था है, क्योंकि कहीं कहीं ऐसा होता है कि बच्चा कि वहाँ जाता है इंग्लिश कोचिंग नहीं मिलता, तो यहाँ जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनके आर्ट्स और इंग्लिश का भी अच्छी तरह से। और मेरे पास जितने भी बच्चे हैं सबका स्कोर लगभग eighty, eighty two, eighty three, eighty four ऐसे रिजल्ट इंग्लिश का भी है मेरे पास। सर मुझे इतना विश्वास था क्योंकि मैं बच्चों के पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत करता था, और जितना श्रेय मेरा है मैं तो बोल बोलूँगा मुझसे ज़्यादा श्रेय बच्चों की है और उनके कहीं ना कहीं माता पिता के, क्योंकि बच्चा मेरा एक्टिव रहता था, वो पढ़ने के टाइम में कभी नहीं देखता था कि कौन सी टाइमिंग है, कितना देर पढ़ना है नहीं, और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है। उसको जो अच्छा लगता था, जैसा अच्छा लगता था, टोटल सब्जेक्ट वो पढ़ता था।
बिहार बोर्ड की ओर से जारी इंटरमीडिएट की परीक्षा परिणाम आने के बाद तमाम शैक्षणिक संस्थान के द्वारा सफलतम बच्चों को पुरस्कृत किया जा रहा है और आज अभी हम benipatti के संसारी चौक स्थित Siddhant Classes में हैं, जहां के 35 बच्चे इंटरमीडिएट की परीक्षा में शामिल हुए थे और शत प्रतिशत सफलता हासिल कर लिया है। आप देख रहे हैं BNN news और आपके साथ मैं हूं कन्हैया मिश्रा। हम बात करेंगे सफल छात्रों से और जानेंगे कि सफलता का श्रेय वो किसे दे रहे हैं। चूँकि benipatti एक सुदूर ग्रामीण इलाकों में शुमार है, ऐसे में बच्चे मुख्यालय पहुंचकर अपनी पढ़ाई को लेकर के कैसी तैयारी करते हैं, इसमें सहाय शिक्षक कितना सहायक होते हैं, उनसे जानेंगे। क्या नाम है?
नाम कामनी कुमारी।
इंटरमीडिएट की परीक्षा जो आया था उसमें कितना अंक आया था?
चार सौ चौबीस।
इस सफलता के श्रेय किसे जाता है?
पहले मम्मी पापा, उसके बाद शिक्षक श्याम कुमार।
आगे पढ़ करके क्या बनना चाहोगी, किस फील्ड में जाना चाहोगी?
यूपीएस की तैयारी।
क्या नाम है?
रूपा कुमारी।
कितना अंक आया था?
तीन सौ नौ।
309 अंक आने में किनकी भूमिका सबसे ज़्यादा थी?
सबसे पहले मम्मी पापा और हमारे टीचर जी हैं श्याम सर।
आगे क्या करना चाहोगी?
टीचर का तैयारी करना चाहते हैं।
क्या नाम है?
पिंकी कुमारी।
कितना अंक आया था?
तीन सौ इकसठ।
अब हम बात करेंगे Siddhant Classes के शिक्षक श्याम कुमार से और उनसे जानते हैं कि 35 बच्चों में पैंतीसों की 35 सफलता हासिल किया है, कितना वो एक गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। सर, 35 बच्चे आपके यहाँ से इंटरमीडिएट की परीक्षा में अपीयर थे, सभी के सभी सफलता हासिल किए, इसके पीछे मूल मंत्र क्या था, किस तरह से आपने बच्चों को गाइड किया था?
सर सबसे पहले जब ये बच्चा आया था तो मैंने इनको दिया, इसका सुपरविजन किया, सुपरविज़न किया। तो सुपरविज़न में देखा कि यहाँ एवरेज लेवल के भी बच्चे थे, उससे भी कम थे और जीनियस लेवल के भी बच्चे थे। तो हमने सबसे पहले इसमें जो सबसे निम्न लेवल के जो बच्चे थे उन पर वर्क करना चालू किया, क्योंकि मुझे पता था अगर वो बच्चे मेरे क्लास में अगर समझ पाते हैं तो ऑलरेडी जो अच्छे बच्चे होंगे वो तो हंड्रेड टेन परसेंट समझ जाते होंगे। और उसके बाद सर चौबीस घंटा हमने प्लेटफॉर्म को अवेलेबल रखा है, कंटेक्ट ये नंबर से बाई फोनिक सिस्टम बोलिए, व्हाट्सएप से बोलिए। और बच्चों को मैं बोलता था कि कहीं भी आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम हो, कहीं से भी कोई क्वेश्चन आए, आप हंड्रेड टेन परसेंट पूछ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप जितना देर चाहे, जब भी चाहे आप मुझसे पूछ सकते हैं।
कई कोचिंग संस्थान अपने बच्चों को तय समय में ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन भी गाइड करते हैं, इस संस्थान के द्वारा क्या किया गया?
नहीं, मेरा भी प्ले मतलब मेरा भी प्लान है कि आने वाला समय में हम भी ऑनलाइन सिस्टम पर आएंगे और जितनी भी है यहाँ लैब की भी व्यवस्था हो रही है, हम लोग हॉस्टल का भी व्यवस्था कर रहे हैं और नया शिक्षा नीति के तहत जो आने वाला सिस्टम है उस पर भी हम वर्क कर रहे हैं। और मुझे विश्वास है कि आने वाला समय में हम जितने भी बच्चे हैं इस क्षेत्र के जितने भी बच्चे हैं वो इस इंस्टीट्यूट से लाभ उठा पाएंगे और बेहतर कर पाएंगे।
आपके संस्थान के 35 बच्चे जिन्होंने 100 परसेंट सफलता हासिल किया है, आपको उम्मीद थी कि ये बच्चे वाकई में सफल हैं या कमोबेश कुछ कम अंक आए हो, ऐसा भी कोई म, म, मसला हो?
नहीं, बिल्कुल सर, मुझे इतना विश्वास था क्योंकि मैं बच्चों के पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत करता था और जितना श्रेय मेरा है, मैं तो बोल बोलूँगा मुझसे ज़्यादा श्रेय बच्चों की है और उनके कहीं ना कहीं माता पिता के, क्योंकि बच्चा मेरा एक्टिव रहता था, वो पढ़ने के टाइम में कभी नहीं देखता था कि कौन सी टाइमिंग है, कितना देर पढ़ना है नहीं और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है। उसको जो अच्छा लगता था, जैसा अच्छा लगता था, टोटल सब्जेक्ट वो पढ़ता था।
कुछ दिनों के बाद नया बैच भी शुरू होने वाला है, उसके लिए आपके संस्थान के द्वारा क्या तैयारियां हैं?
बिल्कुल सर। जी, एक अप्रैल से सर मेरा बैच तैयार हो रहा है, जिसमें टाइमिंग है नाइन्थ टेंथ का भी मैं पढ़ाता हूँ। टेंथ का टाइमिंग है आठ बजे से दस बजे तक, ट्वेल्थ का टाइमिंग है दस से बारह बजे तक। तो इसमें आर्ट्स के भी बच्चे हैं और दूसरा सर यहाँ बेनिफिट क्या है, जो गरीब बच्चे होंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा मिलती है। हमेशा हर बार मेरे इंस्टीट्यूट से मुझे लगता है दस बच्चे बारह बच्चे ऐसे होंगे जिनके माता पिता नहीं है, या होंगे तो वो पढ़ाना ही नहीं चाहते होंगे या बहुत गरीब होंगे, तो उन सारी बच्चों को मतलब यहाँ इंस्टीट्यूट के द्वारा सभी मटेरियल्स और जितने भी शिक्षा की व्यवस्था है टोटल चीज़ उन्हें प्रोवाइड की जाती है। सर यहाँ इंग्लिश का भी व्यवस्था है, क्योंकि कहीं कहीं ऐसा होता है कि बच्चा कि वहाँ जाता है इंग्लिश कोचिंग नहीं मिलता, तो यहाँ जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनके आर्ट्स और इंग्लिश का भी अच्छी तरह से, और मेरे पास जितने भी बच्चे हैं सबका स्कोर लगभग eighty, eighty two, eighty three, eighty four ऐसे रिजल्ट इंग्लिश का भी है मेरे पास। वो भी बच्चे हैं और कम फीस में बेहतर एजुकेशन मिलता है, क्योंकि ये गरीब बच्चों को देखकर मैंने ये कदम उठाया।
तो ये थे इस शैक्षणिक संस्थान के डायरेक्टर शिक्षक श्याम कुमार, जिनका कहना है कि अगर गरीब बच्चे भी हैं वो अगर इस संस्थान तक पहुंचते हैं तो उन्हें मुफ्त शिक्षा ज़रूर दी जाएगी और नए बैच के लिए उन्होंने अभी से ही कमर कस लिया है।